धौलपुर से बड़ी खबर का रुख करते हैं। राष्ट्रीय ध्वज के अपमान करने का मामला, बीजेपी कार्यालय पर बीजेपी के झंडे को तिरंगे से ऊपर लगाया गया है। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है। बीजेपी जिलाध्यक्ष श्रवण वर्मा के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है। कांग्रेस जिलाध्यक्ष साकेत बिहारी ने मामला दर्ज करवाया है। महामंत्री सत्येंद्र पाराशर सहित अन्य के खिलाफ भी मामला दर्ज हुआ है। कोतवाली थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीर जरा देखिए। ये धौलपुर में बीजेपी का जिला कार्यालय, जहां तिरंगे से ऊपर बीजेपी का झंडा लहरा रहा है और ये ध्वज संहिता के खिलाफ है। इस मामले में एफआईआर दर्ज हुई है। जिला अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जरा देखिए, एक ही इमारत पर दो तिरंगे लगाए गए हैं और उन सबसे ऊपर बीजेपी का झंडा लगाया गया।
तो हर इंसान का ये फर्ज भी बनता है कि वह राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करे। इसी विषय को लेकर के मैंने बीजेपी पार्टी के खिलाफ उन्होंने जो झंडा का अपमान किया राष्ट्रीय ध्वज का, उसके तहत मैंने आज जब सोशल मीडिया के आधार पर प्रशासन ने कोई सुनवाई नहीं की तो स्वयं मैंने कोतवाली धौलपुर पर उपस्थित होकर के एफआईआर लॉन्च कराई है। और मैं चाहता हूं कि यह स्वतंत्र भारत में प्रजातांत्रिक तरीके से अपने राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान होना चाहिए, यही हर इंसान का कर्तव्य है।
आज साकेत बिहारी जिला अध्यक्ष कांग्रेस द्वारा बीजेपी कार्यालय पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराने के अपमान को लेकर के प्रकरण दर्ज कराया है, जिसमें अनुसंधान जारी है।
और इस पर बात करने के लिए हमारे सहयोगी विनोद जुड़ चुके हैं। विनोद, क्योंकि अभी बीजेपी की तरफ से घर घर तिरंगा अभियान चलाया गया था और इतनी बड़ी चूक धौलपुर में हुई है। विनोद, क्या मुझे सुन पा रहे हैं? चलिए विनोद को वापस जोड़ने की कोशिश करेंगे। मेरे सहयोगी ऐश्वर्या प्रधान जुड़ गए हैं। ऐश्वर्या, एक माहौल बनाया गया घर घर तिरंगा अभियान के जरिए, लेकिन धौलपुर में जिस तरीके से ध्वज संहिता का माहौल उड़ाया गया, उससे वहां की पूरी जिला इकाई कटघरे के घेरे में है।
देखिए, ये पूर्वी राजस्थान के दूसरे जिला अध्यक्ष जो विवादों में आए, हालांकि दोनों मामले बिल्कुल डिफरेंट हैं, लेकिन विवाद से अगर जोड़े तो दो जिला अध्यक्ष विवादों में आ गए हैं। इससे पहले दौसा जिलाध्यक्ष रतन तिवारी जबरदस्त विवादों में चल रहे हैं, तो अब ये दूसरा विवाद पैदा हो गया है जब धौलपुर के जिलाध्यक्ष का ये पूरा प्रकरण सामने आया है और आज एफआईआर दर्ज हुई है। जिस तरीके से धौलपुर में ओवरऑल इस चीज को लेकर उस दिन चर्चा थी, तो आखिरकार आज एफआईआर दर्ज हो गई। हालांकि इसे सियासत से जोड़कर देखा जाए या नहीं देखा जाए, लेकिन यहाँ पर जिस व्यक्ति ने एफआईआर दर्ज करवाई है उस लिहाज से ये जो पूरा प्रकरण है, इसे वो व्यक्ति अपने आप को देशभक्त बताकर इस प्रकरण को, इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज उस व्यक्ति ने करवाई है। बड़ी बात यह है कि वो जो तस्वीरें वायरल हुई है उनमें तिरंगा झंडा नीचे की तरफ है और बीजेपी का जो ध्वज है वो ऊपर की तरफ है।
जी
तो ये चीज अपने आप में विवादों को जन्म दे रही है। लेकिन जिलाध्यक्ष इसमें क्या बोलते हैं, एक सामान्य अक्सर ऐसे मामलों में देखा जाता है भूल हो जाती है, लेकिन कई भूल ऐसी होती है जो थोड़ा सा अक्षम्य होती है। संगठन जो है इस पर एक्शन लेता है या नहीं, या सरकारी तौर पर कानून के मुताबिक क्या कुछ एक्शन होता है, ये अलग बात है। लेकिन स्वाभाविक तौर पर हमारे सहयोगी विनोद, जिन्होंने इस पूरी खबर को लेकर अनुसंधान किया है, विनोद और बेहतर तरीके से बताएंगे कि जिलाध्यक्ष ने क्या कहा है और पूरी टीम का क्या कहना है। लेकिन ये इस तरीके की जो गलती है,
जी ऐश्वर्य, पूछ ही लेते हैं, विनोद हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विनोद, जरा बताइए क्या कुछ सफाई दी गई है?
देखिए, पूरे मामले की बात करें तो आज सोशल मीडिया पर जिलाध्यक्ष जो भाजपा के उनकी तरफ से एक पोस्ट जारी की गई है, उसमें ये बताया गया है कि जिस प्रकार से ये पूरा का पूरा प्रकरण बताया जा रहा है, वो पूरा का पूरा प्रकरण कहीं ना कहीं राजनीति से प्रेरित है, कहीं ना कहीं इसमें पूरी गलत राजनीति की जा रही है। उनके द्वारा जो 15 ध्वजारोहण किया गया था वो झंडा ऊंचा था, लेकिन ये दोनों जो झंडे लगाए गए हैं वो घर घर तिरंगा, Har ghar tiranga abhiyan को लेकर लगाए गए हैं, जिसको गलत तरीके से कांग्रेस पेश कर रही है। लेकिन चूंकि कहीं ना कहीं मामला राष्ट्रीय ध्वज को लेकर है तो कहीं ना कहीं गंभीर मामला बनता है। इसको लेकर आज कोतवाली मामला दर्ज करा दिया गया है। वहीं साकेत बिहारी का मानना है कि बीजेपी ही ये अभियान चला रही है, उसके बाद कहीं ना कहीं बीजेपी कार्यालय पर ही इस प्रकार की गलती होती है। ये बड़ा बड़ा गंभीर मामला है जिसको लेकर पुलिस जांच कर रही है और अगर इसमें कोई गलती पाई जाती है तो उसके खिलाफ उसके अंतर्गत कोई ना कोई कार्रवाई की जाएगी।
जी
जी।
विनोद, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। ऐश्वर्य प्रधान भी हमारे साथ जुड़े हैं। ऐश्वर्य, क्या प्रदेश बीजेपी ऑफिस से कोई संदेश उधर की तरफ फ्लो किया जाएगा?
देखिए, ये एफआईआर की जब जानकारी आई है तो प्रदेश भाजपा नेतृत्व भी इसे जानकारी लेकर कानूनी तौर पर बातचीत करेगा। लेकिन चूंकि इसे सियासत से जोड़कर देखा जा रहा है, कांग्रेस ने इस पूरे मामले को उछाल दिया है, तो अब कांग्रेस ने उछाला है तो बीजेपी यहां से क्या जवाब देती है, देखने वाली बात होगी। लेकिन ये प्रकरण जो है ये चर्चाओं में इसलिए है कि इसके फोटो वायरल हुए हैं। हालांकि कई बार इस तरीके की भूल हो भी जाती है, कई बार ऐसे मामले भी देखे गए कि तिरंगा झंडा उल्टा तक लगा दिया गया, कई बार ध्यान भी नहीं रहता या भूलवश हो जाती है, माफी मांग ली जाती है।
जी
लेकिन जो नियम प्रक्रियाएं हैं या कानून है वो बेहद सख्त है तिरंगे के सम्मान को लेकर। लेकिन यहाँ पर इस पूरे मामले में राजनीति हुई है या एक भूल को लेकर सियासत हुई है या फिर ये ध्यान ही नहीं दिया गया, ये तमाम चीजें हैं ये प्रदेश संगठन, जिला संगठन और
जी जी बिल्कुल ऐश्वर्या, आप हमारे साथ बने रहिए क्योंकि एफआईआर दर्ज हो चुके हैं। हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता एके जैन साहब जुड़ गए हैं। एके जैन साहब, दो तस्वीरें हैं। एक तो जो हम हर वक्त देखते हैं कि जब तिरंगा लहराया जाता है तो सब शान से सल्यूट करते हैं। अच्छा, एक तस्वीर ये है क्योंकि एक ही इमारत पर 2-3 तिरंगे लगे हुए हैं और बीच में बीजेपी का बड़ा झंडा लगा हुआ है। आपको लगता है कि ध्वज संहिता में एक अपराध है इस तरीके से किसी और झंडे को तिरंगे से ऊपर लगाना?
फ्लैग कोड इंडिया में स्पष्ट लिखा हुआ है, झंडा लगाने का, झंडा फहराने के स्पष्ट नियम दिए हुए हैं, जिसमें हाल में कुछ संशोधन भी प्रेजेंट गवर्नमेंट ने किए हैं, परंतु उसमें स्पष्ट है कि यदि तिरंगे झंडे को लगाया जाएगा किसी और झंडे के साथ तो तिरंगा झंडा या तो उस झंडे से ऊपर होगा, और यदि वो किसी देश का झंडा है तो <clears throat> दोनों बराबर के स्तर पर हो सकते हैं, पर किसी भी हालत में किसी भी झंडे से नीचे तिरंगे झंडे को नहीं लगाया जा सकता है।
जी जी
और ये लगाना अपने आप में insult to national honours act के तहत अपराध है।
एक जैन साहब, और थोड़ा मैं आपसे साफ जाना चाहूंगा। दरअसल मैं जब उस इमारत को देख रहा हूं तो उसके चारों कोने, जो ऊपर की छत है उसके चारों कोनों पर तिरंगे झंडे को लगाया गया है घर घर अभियान के जरिए। अच्छा, बीच में जो द्वार है, उसके ऊपर जो एक गुंबद बना हुआ है उसके ऊपर बीजेपी का झंडा लगा हुआ है।
देखिए, निश्चित रूप से अगर ये तिरंगा लहराना था तो तिरंगे को इतना ऊंचा करना चाहिए था कि वो पार्टी के झंडे से ऊपर लगता। आप तिरंगे झंडे को सजावट का या कॉमर्शियल यूज का काम नहीं है कि उसने आप चार कोनों पर लगा दिए और चार कोनों पर उसके बाद आपने उसके ऊपर कोई बड़ा सा झंडा पहले से ही लगा रखा है।
जी
ये अपने आप में insult to national honours act के तहत तिरंगे फ्लैग कोड का वायलेशन है और साथ में तिरंगे का अपमान है, क्योंकि हमारा राष्ट्रीय ध्वज किसी भी झंडे से नीचे नहीं लगाया जा सकता।
जी जैन साहब, तो ये भी बताइए सजा कितनी हो सकती है?
इसमें जो national insult to national honours act है उसमें 3 साल तक की सजा का प्रावधान है और जुर्माने का भी प्रावधान है। निश्चित रूप से अब ये एक्सप्लेनेशन लिया जाएगा, ये गलती हो गई, परंतु फ्लैग कोड का वायलेशन में गलती का कोई स्थान नहीं है।
जी
ये क्लियर कट है, क्योंकि दिख रहा है कि आपने झंडा लगाया तब आपको पता होना चाहिए था कि झंडा इस झंडे से ऊपर करते, या जो आपका फ्लैग पोल है वो इतना बड़ा होता कि इस झंडे से ऊपर जाता कम से कम।
जी अच्छा, कोई ऐसी संभावना होती है कि चाहे मान लिया जाए कि ये बस ऐसे ही लापरवाही हो गई, उसके बारे में जानकारी नहीं थी और सिर्फ जुर्माने के जरिए ही बस भुगतान कर दिया जाए, सजा ना हो।
क्योंकि कि सजा कम की जाए या ज्यादा की जाए, या सजा करने जो आदमी अपराध जिसने किया उसका इंटेंशन क्या था, ये कोर्ट तय करेगा।
जी
ये काम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी तय नहीं कर सकती। हो सकता है कोर्ट लीनियंसी लगे।
ठीक है, ए के जैन साहब शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमारे साथ धौलपुर से जिला अध्यक्ष कांग्रेस के साकेत बिहारी शर्मा जी जुड़ गए। साकेत बिहारी जी, जाहिर है कांग्रेस के लिए सबसे बड़ा सवाल तो यही होगा कि एक तरफ घर घर तिरंगा अभियान के जरिए तिरंगे का सम्मान और दूसरी तरफ बीजेपी ऑफिस के अंदर ही तिरंगे का अपमान।
सर, सोशल मीडिया के माध्यम से मेरे को जानकारी हुई। 3 दिन से सोशल मीडिया अपना काम कर रही थी।
जी।
सोशल मीडिया में देखने के बाद जब मुझको पता लगा तो मैंने जाकर के सोशल मीडिया के माध्यम से पत्रकार बंधु को बीजेपी के जिला अध्यक्ष जी से बाइट लेने के लिए भेजा, तो वो साफ मुकर गए कि मेरी जानकारी में नहीं है। इस सोशल मीडिया के 3 दिन चलने के बाद भी मैंने प्रशासन से कहा कि भाई राष्ट्रीय ध्वज का इस तरह से अपमान नहीं होना चाहिए, इसके बाद भी अपमान हुआ है तो आप ध्यान दीजिए और इस पर कार्रवाई कीजिए।
जी जी।
लेकिन हमारे प्रशासन ने भी हमको शर्म आनी चाहिए कि हम कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष होते हुए, सरकार हमारी होते हुए भी किसी प्रशासन ने इस पर कोई कार्रवाई नहीं की। मजबूरन मुझे कोतवाली के अंतर्गत जाकर के आज मुकदमा दर्ज कराना पड़ा, क्योंकि मैं भी समझता हूं कि इस प्रजातंत्र देश में हर नागरिक का अधिकार है कि जिस शहीदों ने अपनी कुर्बानी दे करके इस झंडे का मान रखा और आज भी इस झंडे की आन बान शान के लिए वो काम करते हैं, तो हम लोगों का भी फर्ज बनता है।
जी जी।
और कोतवाली में मैंने FIR launch करके आज भी मैंने यही निवेदन।
लेकिन साकेत बिहारी जी सर, आपने जिस तरीके से कहा कि 3 दिन तक सोशल मीडिया पर यह वायरल होता रहा, फिर आपके संज्ञान में आया, फिर सोशल मीडिया के जरिए ही पत्रकार बंधुओं को इस बारे में बताया गया। सर मेरा सवाल यह है, अगर सोशल मीडिया पर यह आता ही नहीं तो क्या आप जिला अध्यक्ष हैं कांग्रेस के धौलपुर से, आपको 3 दिन तक जानकारी नहीं लगी? क्या जमीन पर कार्यकर्ता एक्टिव ही नहीं है?
नहीं, ये बात सही है साहब, इस समय थोड़ा संगठन में कमी है। हम लोग को निवर्तमान अध्यक्ष बना रखा है तो कार्यकर्ता घरों से कम निकलता है।
जी
लेकिन मेरा यह हमेशा काम रहा है कि मैं कांग्रेस के लिए कार्य करता रहूं और करता रहूंगा। मेरे को जब यह सूचना मिली तो मैं स्वयं भी कार्यालय गया था और मैंने भी जाकर के देखा, उस समय तक झंडे लगे हुए थे।
जी।
मैंने सोशल मीडिया और कई अधिकारियों से कहा, लेकिन किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया।
आप ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के दौर में कांग्रेस के इस जिला अध्यक्षों की सुनवाई नहीं हो रही।
सर बिल्कुल सत्य मैं कहने में इसमें झिझक नहीं रहा हूं, क्योंकि हम लोगों को जो निवर्तमान अध्यक्ष का रूप दे दिया गया है, लेकिन पार्टी के लिए हम निरंतर कार्य कर रहे हैं और करते रहेंगे। अब यह बात हमारे कांग्रेस संगठन को सोचना चाहिए और जल्दी से जल्दी पार्टी को शक्तिशाली बनाने के लिए निवर्तमान अध्यक्ष अथवा किसी को भी अध्यक्षता दें, वो शीघ्र से शीघ्र देना चाहिए, तभी इसमें पार्टी का हित है, सरकार का हित है।
जी जी, लेकिन साकेत बिहारी जी, आपने किस किस को फोन लगाया सर? जब आपको ये पता चला कि तिरंगे के ऊपर बीजेपी का झंडा लहरा रहा है, आपने किन किन अधिकारियों को फोन लगाया, उन्होंने क्या जवाब दिया आपको?
मैंने साहब सीओ साहब को व्हाट्सएप किया था, कलेक्टर साहब अभी नए आए हैं, उन्होंने कहा मैं जानकारी कराता हूँ।
जी जी
मैंने पुलिस में जाकर के कहा, पुलिस ने जब 3 दिन में सुनवाई नहीं की, जब मैं आज स्वयं जाकर के कोतवाली में मैंने जाकर के एफआईआर लॉन्च कराई है कि मेरा भी एक कर्तव्य है कि इस झंडे की आन बान शान के लिए मैं भी अपना योगदान करूं।
जी
जब जाकर के मैंने कार्रवाई की, ये एफआईआर का कार्य किया है।
जी सर, तिरंगे के सम्मान के लिए तो कार्रवाई हो जाएगी अब, लेकिन अब मेरे लिए तो सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न यही है कि आपकी सुनवाई नहीं हो रही है, कोई नहीं सुनने वाला आपको।
बिल्कुल सही है सर, इस समय मैं इस चीज को कहने में कोई झिझक नहीं करता कि इस टाइम संगठन की सुनवाई प्रशासन लोग नहीं कर रहे हैं, सरकार की सुनवाई होती है जो मात्र विधायकों तक सीमित है।
जी शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरों को एक बार फिर देखिए, तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ बयां कर रही हैं। अब सवाल यह है कि क्या अभी भी ये तस्वीरें ऐसी ही हैं? क्योंकि जिस तरीके की जानकारी सामने आई, 3 दिन तक सोशल मीडिया पर अगर ये वायरल होता रहा तो क्या बीजेपी के कार्यकर्ता किसी की नजर इस पर नहीं गई? अपने आप में गंभीर मामला है, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान ने तिरंगे के सम्मान में घर घर तिरंगा लगाया है और बीजेपी ऑफिस में, धौलपुर के जिला ऑफिस में तिरंगे से ऊपर बीजेपी का झंडा है। यह लापरवाही नहीं कही जा सकती। या तो किसी को जानकारी नहीं, और जानकारी अगर है तो फिर सवाल गंभीर है। और जिस तरीके के सवाल साकेत बिहारी शर्मा, जो कि धौलपुर से कांग्रेस के जिला अध्यक्ष हैं, उन्होंने उठाए, वो और भी गंभीर हैं। कलेक्टर साहब को बताया उन्होंने तो बोला कि दिखवा लेंगे, सीओ साहब को बताया, जवाब नहीं आया, थाने में जाकर बताया, 3 दिन तक कार्रवाई नहीं हुई। यह अपने आप में और गंभीर मामला। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अक्सर हम तस्वीरें देखते हैं जब तिरंगे को उल्टा लहरा दिया जाता है, लहराते वक्त तिरंगा नीचे आ जाता है, लेकिन यहां तस्वीर ये कि तिरंगे से ऊपर बीजेपी का झंडा लहरा रहा है।
तिरंगा जो हिंदुस्तान की आन बान और शान है, उससे ऊपर वो झंडा जो बीजेपी की पहचान है। हालांकि इस मामले में अब एफआईआर दर्ज हुई है, लेकिन सवाल यह है कि आगे कार्रवाई क्या होगी। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं धौलपुर से। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।